हेलो दोस्तों बेलकम बैक टू माइन न्यू गुलग और आप लोग ने जो पहला छोटा सा स्क्रिप्ट देखा उम्मीद करते कि वह अच्छा बना होगा क्यूंकि थोड़ा सा कुछ अलग करने के लिए और आप लोग का काफी डिमान था कि प्लीज एक बार पहाल का वीडियो आप बनाएए तो फाइनली अभी आज थोड़ा मौसम ठीक था और हलका हलका बारिज भी हो रहा है तो इसलिए बोले चलो पहाल तरब से घुनके आते हैं और घर से नजदिक भी है तो इसलिए मैं और बिर्यान आया हूं और आप लोग को दिखाते हैं यहां का पूरा सीन की इस तरह क्या और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो दोंगा जाके आप सब्सक्राइब कर लिजिए और अभी आप यहां पर देख सकते कुछ इस तरह का बड़ा-बड़ा पेर है ज यहां पर यह ललिता स्वां का सुटिंग हुआ तो जो कि टॉम सॉरन का है आप नहीं देखें तो दे दूंगा लिंक देख लिजिगा उसका सुटिंग भी नहीं देखें तो मेरे चैनल पर आप लोग देख लिजिगा तो चलिए आज का वीडियो को शुरू करते हैं और य अभी में आ चुका यहां पूरा टॉप और काफी मुचाई पर अभी हम लोग तो ठंदा ठंदा हवा चल रहा है और थोड़ा-थोड़ा बारिस भी हो रहा है तो काफी अच्छा लग रहा है और यहां का भी आप लोग देख सकते कुछ इस तरह काफी मतला हम लोग गाव दियाहत में इस तरह काना मतलब जो भी है यह काफी खुचर होता है और जो पिकनिंग में हम लोग किये थे ओला पहाड अलग था और यह बला अलग है तो उसका भी अगर वीडियो नहीं देख तो डिप्सक्रिप्शन पर लिंक देदूंगा जाके देख लीजेगा और यहां पर देख सब्सक्राइब जरूर कर दिए और यहां पर काफी हवा भी चल रहा है और नेट का स्पीड तो पूरा फास्ट है घामें भी उतना नहीं रहता है और यहां से जो वह दिख रहा है आप लोग को काफी थोड़ा-थोड़ा सा दिख रहा होगा वहां पर आप देख सब्सक्राइब में थोड़ा साप लोग को जून करके दिखा आता हूं थोड़ा आप देख सकते उधर धान का खेती क्या हो और काफी आच्छा दिख रहा है यहां से पूरा लगता है कि पूरा बहुत बड़ा मतलब फिल्ड जैसा है ठीक है तो यहां से देख से आप लोग को दिख रहा है वहां पर खादा आने ठीक है वहां से पत्थल को निकाला जाता है उसके इस्ट्वाल माइंस का काम होता है उधर तो मैं भी आप लोग को लेकर चलता हूं उधर और दिखाओंगा एक अलग से वीडियो आज आएगा और यहां का भी आप देख से आप लोग को यह छोटा सा ब्लाग अच्छा लगा होगा तो मैं छोटा सा एक ब्लाग बना दिया इसलिए कि घूमने के लिए तो चलो आप लोग को भी थोड़ा सा दिखा दे और हाँ यहां पर एक चीज के खास बात यह है कि इंधर हम लोगा आए इदर जैसे कि टॉम पहल का सीन दिया जाता है जो कि इसके अधर साइड वी आनि की इसके उधर काफी मतलब अच्छा है और जाड़ जंगल जादा आए ठीक है तो यहां पर उस तरह का मतलब सुटिंग होता है गाना अक्सर होते रहता है ठीक है छोटे-छोटे स्वांग का सुटिंग होते रहता ह यहां से जो कि आप लोग देख सकते हैं अगर आप लोग का गाम क्या सा है तो आप लोग को अधर थोड़ा सा घर न जपी और काफी दूर ज्यादा डिस्टैंस पर भी नहीं है तो मिलते एक नेक्स उलनों में तरत की लिए जाहिन बन्ने माद।